अगर मेरी वीडियो अच्छी लगे तो आप सब्सक्राइब जरूर करें और बेल का घंटा जरूर प्रेस करें, और अगर Facebook देख रहे हैं तो आप हमें फॉलो कर लीजिए। तो चलिए बनाने के लिए शुरू करते हैं। तो आज मैं आपके साथ शेयर कर रही हूँ chocolate milkshake की recipe. तो यहाँ पे मैं घर के सामान से chocolate milkshake बनाऊंगी, जिसमें मैं dark fantasy chocolate biscuit ले रही हूँ जिसके अंदर चॉकलेट होती है, और किटकेट चॉकलेट जो कि हम अक्सर घर पे रखते हैं और खाते भी हैं। तो यहाँ पे दो किटकेट चॉकलेट ले लीजिए। यहाँ पे भी मिक्सिंग में आप इसे दोनों को हम रैपर फाड़ के इसमें डाल देते हैं। आप चाहे तो क्वांटिटी बढ़ा भी सकते हैं। और यहाँ पे dark fantasy जो बिस्किट आती है वो मैं ले रही हूँ तीन से चार। आप अपने पसंद से जितनी मर्जी ले सकते हैं, पर ये मैं ले रही हूँ दो कप के हिसाब से, दो मेंबर्स के लिए दो ग्लास में बना रही हूँ। तो दो ग्लास के लिए मैं यहाँ पे चार बिस्किट का यूज की हूँ। तो इस तरह से घर के सामान से आप बहुत easy से easy तरीके से chocolate milkshake बना सकते हैं, जो कि घर के बच्चे से बड़े सभी को पसंद आए। और गर्मियों में ये पीने में बहुत ही मजे आते हैं। तो यहाँ पे डालने के बाद मैं ये दूध ले रही हूँ। तो ये उबला हुआ दूध ठंडा करके है, फ्रिज वाले दूध है तो फ्रिज वाले भी आप ले सकते हैं, पर उबाल के ले लीजिएगा। अब यहाँ पे मैं आइस के क्यूब ले रही हूँ चार से पाँच। आप अपने अगर कम ठंडा पीना चाहते हैं तो कम यूज कर सकते हैं। अब इसे हम ब्लेंड कर लेंगे हल्की मात्रा में थोड़ी सी दूध डाल के। उसके बाद जब ये अच्छे से बबल्स आके अच्छे से झाग बन जाए तब यहाँ पे मैं चॉकलेट सिरप का यूज कर रही हूँ। आप चाहे तो यूज कर सकते हैं, नहीं तो नहीं भी यूज कर सकते। अगर ज्यादा मीठा पीना चाहते हैं तो आप चीनी का भी यूज कर सकते हैं। अब यहाँ पे दो से तीन चम्मच में शुगर चॉकलेट सिरप डाल ली हूँ इसमें। अब हम फिर इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। थोड़ी देर यहाँ पे एक मिनट के लिए मिक्स कर लीजिए। अब अच्छे से जब मिक्स हो जाए, ये देखिए इस तरह से, इसे मैं खोल के दिखाती हूँ आपको। तो ये इस तरह से आप मिक्स करके अब यहाँ पे मैं जितने भी आपको बनानी है उतना मैं इसमें दूध ऐड कर लेती हूँ। तो इसमें दूध डाल लीजिए। अब इसे हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे चॉकलेट के साथ दूध को, और इस तरह से बना के आप घर में शाम को या कभी भी पीने में बहुत ही गर्मियों में मजे आते हैं। ये पीने में ठंडी ठंडी चिल चिल मिल्कशेक की recipe. तो ये घर के बिस्किट और चॉकलेट से आप बना सकते हैं मिल्कशेक, और मार्केट से भी टेस्टी लगती है ऐसे बनाने से। तो इस तरह से आप बना के, और इस तरह से मैं ये दो गिलास बनाए, तो इस तरह से आप सर्व कर सकते हैं। ये देखिए इस तरह से काफी मार्केट जैसी आपकी बन जाएगी इस तरह से निकाल के। अब ऊपर से आप इसमें गार्निश कर लीजिए। तो मैं यहाँ पे शुगर चॉकलेट सिरप से इसे गार्निश कर रही हूँ। आप चाहे तो यहाँ पे चोको चिप्स का भी यूज कर सकते हैं या प्लेन भी आप पी सकते हैं। तो इस तरह से करने से आपको घर के सामान से बहुत ही इजी तरीके से चॉकलेट शेक बना सकते हैं घर में, और पीने में भी काफी टेस्टी लगती है। तो इस तरह से बनाइए और इंजॉय कीजिए और हमारे साथ जुड़े रहिए। मेरी recipe अच्छी लग रही है तो अपने दोस्तों के साथ, रिलेटिव के साथ शेयर जरूर करें। Thank you watching my video. Bye bye, take care. तो मिलती हूँ नई recipe के साथ। See you.